तो इस मूवी के स्टार्टिंग में हम एक बर्फीली जगह पर कुछ घोड़ों को देखते हैं, जो कि किसी अनजान क्रिएचर से डरकर भाग रहे होते हैं। इसके बाद नेक्स्ट सीन में हम शीप्स के एक फार्म में उसी क्रिएचर को आते हुआ देखते हैं, जिसकी वजह से एक भेड़ बेहोश होकर गिर जाती है। ये फार्म मारिया और इंगवार नाम के एक कपल का था, जो कि आइसलैंड नाम के एक बर्फीली पहाड़ी वाले इलाके में रहते थे। घर का गुजारा चलाने के लिए ये दोनों भेड़ों की देखभाल के साथ साथ सब्जियों की खेती करने का भी काम करते थे। इन दोनों का कोई बच्चा नहीं था, जिसकी वजह से ये दोनों काफ़ी अकेलापन महसूस करते थे। एक दिन जब ये दोनों भेड़ों की देखभाल कर रहे थे, तभी एक भेड़ का बच्चा होता है। ये दोनों इस बच्चे को देखकर हैरान हो जाते हैं, क्योंकि ये कोई आम बच्चा नहीं था। ये बच्चा आधा इंसान और आधा भेड़ था। इसके बाद ये दोनों इस बच्चे को अपने घर ले जाते हैं और इसका अपने बच्चे की तरह खूब ख्याल रखते हैं। वो इस बच्चे का एक नाम भी रखते हैं, जो कि है एडा। इस बच्चे के आने से इन दोनों की लाइफ में जो बच्चे की कमी थी, वो अब पूरी हो गई थी, जिसकी वजह से ये दोनों अब इस बच्चे के साथ खुशी खुशी रहा करते थे। इस बच्चे की माँ अक्सर अपने बच्चे को यहाँ वहाँ ढूंढा करती थी। एक दिन वो भेड़ एक खिड़की पर खड़े होकर अपने बच्चे को देखने के लिए आती है और काफ़ी देर तक वहीं खड़ी रहती है। जब मारिया उसे ऐसा करते हुए देख लेती है तो वो उस भेड़ को वहाँ से भगा देती है। एक दिन मारिया जब खेतों में काम करने के लिए जाती है तो वो इंगवार को कहती है कि वो एडा का ध्यान रखे, लेकिन इंगवार भी किसी काम से चला जाता है और घर का गेट गलती से खुला छोड़ देता है। जब मारिया घर वापस आती है तो वो देखती है कि एडा वहाँ पर नहीं थी। फिर वो दोनों उस बच्चे को चारों तरफ ढूँढने लगते हैं, लेकिन वो उसे कहीं भी नहीं ढूंढ पाते। तभी अचानक से उन्हें एक भेड़ की आवाज़ आती है। वहाँ जाकर वो देखते हैं कि उस भेड़ की असली माँ उसे अपने साथ कहीं ले जा रही थी। फिर वो दोनों उस बच्चे को उस भेड़ से अलग करके अपने साथ ले जाने लगते हैं। वो भेड़ भी उन दोनों का पीछा करने लगती है, जिससे गुस्सा होकर मारिया उस भेड़ को वहाँ से कहीं दूर जाने को बोलती है। इसके बाद हमें कई महीनों बाद का टाइम दिखाया जाता है। अब एडा भी बड़ी हो गई थी और ये तीनों बहुत खुशी खुशी रह रहे थे। एक दिन मारिया को एक बुरा सपना आता है, जिसमें वो कुछ भेड़ों को देखती है, जिससे उसे लगने लगता है कि कहीं एडा की असली माँ एडा को उनसे दूर ना कर दे। इसलिए वो छुपके से एडा की असली माँ को मार देती है और उसे वहीं दफना देती है। ऐसा करते हुए उसे इंगवार का भाई देख लेता है, जिसका नाम पीटर होता है। पीटर शहर में छोटे मोटे क्राइम किया करता था, लेकिन किसी वजह से उसके साथ ही उसे यहाँ छोड़कर चले जाते हैं। अगली सुबह पीटर इंगवार से मिलता है, जिसे देखकर इंगवार बहुत खुश होता है और उसे अपने साथ रुकने को बोलता है। इसके बाद पीटर उनके साथ उनके घर में रहने लगता है। जब खाना खाते हुए एडा पीटर के सामने आती है तो पीटर के मन में बहुत से सवाल आते हैं। उसे एडा को देखकर अजीब लगता है, लेकिन वो उन दोनों से कुछ नहीं पूछ पाता। एक दिन वो इंगवार से जब एडा के बारे में पूछता है तो इंगवार उसे कहता है कि ये हमारा पर्सनल मैटर है, तुम्हें इसके बारे में जानने की कोई ज़रूरत नहीं, तुम जब तक चाहे यहाँ पर रह सकते हो, लेकिन तुम हमारी पर्सनल लाइफ में बिल्कुल भी इंटरफेयर नहीं करोगे। इतना कहकर इंगवार वहाँ से चला जाता है। उसी रात मारिया इंगवार से पूछती है कि पीटर यहाँ से कब जाएगा। असल में पीटर मारिया को छेड़ा करता था, इसलिए वो इंगवार से ये सवाल पूछ रही थी। इंगवार उससे कहता है कि वो अक्सर यहाँ तब आया करता है जब उसे किसी को पैसे चुकाने होते हैं। वो उन लोगों से बचने के लिए यहाँ आ जाता है। कुछ टाइम के बाद वो यहाँ से चला जाएगा। अगली सुबह वो सब मिलकर आलू की खेती करने का काम करते हैं। ब्रेक के दौरान पीटर मारिया को छेड़ते हुए कहता है कि तुम जिसे अपना बच्चा समझ रहे हो, वो बस एक जानवर है। फिर मारिया उसकी बातों को इग्नोर करके वहाँ से चली जाती है। एक दिन पीटर एडा का मजाक उड़ाते हुए उसे एक भेड़ बोलता है और उसे जबरदस्ती घास खिलाने लगता है। जब इंगवार उसे ऐसा करते हुए देख लेता है तो वो पीटर पर बहुत गुस्सा होता है। फिर पीटर उसे कहता है कि ये बस एक जानवर है, तुम एक जानवर को अपना बच्चा समझ रहे हो। इंगवार उसकी बातों को इग्नोर करके वहां से चला जाता है। एक रात पीटर गुस्से में चोरी छुपके एडा को वहां से कहीं दूर ले जाता है और उसे मारने की कोशिश करता है, लेकिन उसका मासूम सा चेहरा देखकर वो उसे नहीं मार पाता और घर वापस आकर एडा के साथ ही सो जाता है। जब मारिया एडा को ढूंढते हुए पीटर और एडा को एक साथ सोते हुए देख लेती है तो उसे लगने लगता है कि अब पीटर ने भी एडा को एक्सेप्ट कर लिया है। एक दिन हम मारिया को एक कब्र पर देखते हैं जो कि उसकी बेटी एडा की ही कब्र थी, जो किसी वजह से मर गई थी। इसी वजह से उसकी याद में इन दोनों ने उस भेड़ के बच्चे का नाम एडा रखा था। अपनी बेटी की मौत के गम में इन दोनों के बीच काफी दूरियां आ गई थीं, लेकिन इस हाइब्रिड बच्चे की वजह से ये दोनों फिर से करीब आने लगे थे। अब पीटर ने भी एडा को एक्सेप्ट कर लिया था और वो अक्सर एडा के साथ घूमने जाया करता था। एक दिन एडा उसी क्रिएचर को देख लेती है जिसकी वजह से वो डरकर घर के अंदर आ जाती है। फिर वो खुद को एक मिरर में देखती है। इस इंसिडेंट के बाद से उसे शक होने लगा था कि वो अपने पेरेंट्स मारिया और इंगवर की तरह क्यों नहीं दिखती। एक दिन फिर से पीटर मारिया को छेड़ता है और उसे ब्लैकमेल करने लगता है। वो कहता है कि मुझे पता है कि तुमने एडा की असली माँ को मार दिया है, मैं ये सब इंगवार को भी बता दूंगा। इसकी वजह से मारिया उसकी बात मानने का नाटक करती है और धोखे से पीटर को एक रूम में बंद कर देती है। फिर वो पीटर से रिक्वेस्ट करती है कि तुम प्लीज यहाँ से चले जाओ, जिस पर पीटर मान जाता है। इसके बाद अगली सुबह मारिया पीटर को बस स्टॉप पर छोड़ने जाती है। यहाँ दूसरी तरफ इंगवार उन दोनों को ढूंढने लगता है। उन दोनों के ना मिलने पर वो एडा के साथ घर पर नाश्ता करने लगता है। फिर वो उसके साथ एक ट्रैक्टर को ठीक करने के लिए घर से थोड़ा दूर जाता है, लेकिन वो उस ट्रैक्टर को ठीक नहीं कर पाता और एडा के साथ वापस घर आने लगता है। दूसरी तरफ मारिया पीटर को बस स्टॉप पर छोड़कर उसके खर्चे के लिए उसे कुछ पैसे भी देती है। इसके बाद वो वापस घर आने लगती है। घर पहुंचकर वो सोचने लगती है कि अब वो तीनों मिलकर फिर से खुशी-खुशी रहने लगेंगे, लेकिन घर पहुंचकर उसे इंगवार और एडा कहीं नहीं मिलते। फिर उसे दूर कहीं से गोली चलने की आवाज आती है। हम देखते हैं कि उसी क्रिएचर ने इंगवार को गोली मारकर मार दिया था और वो क्रिएचर भी एडा की तरह ही आधा इंसान और आधा भेड़ था, जिससे हमें पता चलता है कि यही क्रिएचर एडा का असली फादर है। फिर वो क्रिएचर एडा को अपने साथ ले जाने लगता है। एडा अपना हाथ छुड़ाकर इंगवार के पास जाने की कोशिश करती है, लेकिन वो क्रिएचर एडा को वापस नहीं जाने देता। फिर एडा इंगवार को देखकर रोते हुए वहां से जाने लगती है। थोड़ी देर में मारिया भी वहां आ जाती है और अपने पति की लाश के पास बैठकर जोर जोर से रोने लगती है, क्योंकि अब वो बिल्कुल अकेली पड़ गई थी। उसके पास अब ना तो उसका पति था और ना ही एडा। और इसी के साथ ही मूवी एंड हो जाती है।